गुड मॉर्णिंग इस्टूडेंट आज अपन पढ़ने जा रहे हैं में से फाइनल प्रैक्टिकल का टोपिक इस्टेडी ओप मुजियम स्पेसिमेंज के अंतरगा सीन में इथस फिश सबसे पहले मुजियम स्पेसिमेंज में अपने देखते हैं सिस्टेमेटिक पॉजिशन जो भी अपना मुजियम स्पेसिमेंज होता है उसकी तो सिस्टेमेटिक पॉजिशन बाकी बोनिफिशेज की तरह इसका होता है इसका फाइलम कोड़ेटा है जो basic fundamental character है कि ये character वो इसमें पाया जाते हैं group cranita है जो कि cranium brain और head इसमें पाया जाता है sapphylum vertebrate, vertebral column present है division, netho stomata जो and paired appendages इसमें present होते हैं super class की बात करें तो pieces है, paired fin kills and skin with this kills present होती है class ostrich bonifixes जिसमें consider होती है क्योंग ये एक bonifix है इसलिए इसमें consider की जाती है sub class actinopter जाई क्योंकि ये रेफिंट फिश है और super order की बात करें तो teleostry तो ये जो है fish ये true fish, true bonifix है order की बात करें तो gastroistiformis या singnathiformis इसका order होता है इसकी जो body covering हो scales की जगए boni plates की बनीवी होती है family इसकी singnathid है और genus इसका singnatas अब अपने इसकी बात करेंगे external morphology की तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि ये जो अपनी fish है ये singnathas जो fish है इसको अपन commonly ये कहलाती है pipe fish pipe fish इसे क्यों कहते हैं जैसा कि अपन इसकी structure देख रहे हैं ये तो moody wave अबस्ता में अगर अपन सीधी इसकी structure देखें इसको सीधा करके देखें तो ये इसकी जो body सरंचना है ये tube pipe के जैसी है ये एक pipe जैसी इसकी सरंचना होती है इसलिए इसको अपन कहते है pipe fish totally ये pipe जैसी होती है और बहुत सारी character लगभग इसके जो characters है वो मिलते है हिपोकेंपस क्योंकि ये दोनों fishes singnathas same family को भी लोंग करती है इसका जो head region है mouth है इतना हिपोकेंपस में जो इसकी total body होती है body के 90 degree angle पे मुड़ावा होता है जबकि इसमें सीधा होता है लेके वोई लंबा snout इसका होता है निकला हुआ head region से आगे की तरफ ये लोगेटेड snout, tubular snout इसमें पाया जाता dermal armor इसमें भी जैसे कि अपन ने देखा कि हीपोकेंपस में पाया जाती है dermal plate से बनावा armor कवच पाया जाता है scales इसमें absent होते हैं वो इसमें पाया जाता है इसमें pelvic fin absent होता है pelvic fin नहीं पाया जाता है और male brood pouch इसमें पाया जाता है हीपोकेंपस की तरह और pectoral fin, dorsal fin इसमें पाया जाता है pectoral fin भी इसमें पाया जाता है छोटा और हीपोकेंपस और इसमें एक difference हो रहे है कि इसमें codal fin present होता है जबकि जो हीपोकेंपस है उसमें codal fin नहीं पाया जाता है इस तरह से देखने में इसकी जो इस्ट्रक्ट्र है पाइब जैसी होती है उसे पाइफिश कहती है अब अपन देखेंगे इसके जैंडल करें तो सिंगनेथिस जो है सिंगनेथिदी फैमली को गलोंग करती है ये मारायंग ब्रेकिश और कई लिकिन इसका डिस्टिबिशन अगर आपन देखें तो एटलांटिक इंडियन पैसिफिकोशिंग में पाई जाती है फोसिल्स अगर इस स्पीसीज के फोसिल्स की बात करें तो वो मिलें ओलीगोसिन से प्लिस्टोसिन तक इसके तब से ही इसका विकास हुआ हुआ इसको लोकिलिटी की अगर अपन बात करें कि लोकिल लाइस्ट जो डिस्टिबिशन हो वो कहां कहां है तो ये ग्रीस में पाई जाती है इटली जर्मनी और यूनाइटेड इस्टेट्स में मिलती है इसकी बोड़ी होती है सी होर्स की बजाए स्ट्रेट बोड़ी होती है लूं ट्यूब पाइप के जैसी पाई जाती है इसलिए इसको पाईप फिश कहते हैं और माउथ जो है इसका वो टूथ लेस माउस माउथ पाया जाता है दांगे में नहीं होते है इसकी बोडी कोट टेल लंबी पतली और स्नेक लाइक होती है और हाइली मोडिफाइड स्केले वो इसमें एक्स्टरनल जो एक्जो स्केलेटन है उसके रूप में पाई जाती है डर्मल स्केलेटन पे कहीं कहीं पे लोकुट्यूडन रिस भी पाया जाते हैं वर्टिकल सेक्शन को अगर अपन देखें तो वो एंगूलर दिखाई देता है राउंड और ओर ओल नहीं दि नहीं पाये जाते हैं जैसे कि पेक्टरल फिन है वो छोटा पाये जाता है पेल्विक फिन इसमें नहीं होता है कोडल फिन बहुत छोटा होता है तो डोर्सल फिन जो होता है वो इसका प्रिंसिपल लोकोमोटरी औरगन के रूप में काम करता है वेंटरल फिन इसमें एबसे यह बहुत वीक स्वीमर है ओपन वाटर में यह स्लोव करता है रैपिट मुममेंट इस में नहीं हो पाते हैं और यह जो मुममेंट भी डॉरसल फिन के कान यह कर पाता है कुछ पाइ फिश्पिश की जो इस्पिशीज है उनमें सी होर्स के जैसे प्रहेंसाइल टेल्स भी पाय जाती हैं कुछ इस्पिशीज में लेकिन सब में नहीं होती है जो codalfin है वो majority of pie fishes में पाया जाता है जो locomotion में थोड़ी बहुत help कर सकता है ये जो कुछ species ऐसी होती हैं pie fishes की जिसमें more developed codalfin पाया जाता है और उस group को इकठे रूप से कहा जाता flag tail pie fish जो की कुछ strong swimmer है slow swimmer नहीं है flag tail pie fish जिसमें की बड़ा codalfin पाया जाता है अगर अपन habitat और distribution की बात करें इसकी distribution अपन देख चुके हैं कि कहां कहां पाया जाता है पर ये जो abundantly coastal area है tropical और temperate zone में पाया जाती है इस species और marine dwellers ये होते हैं बहुत कम species fresh water में पाया जाती है इसकी body size की अगर अपन बात करें तो ये 35 से 40 cm इसकी length होती है और ये coral reef और sea grass bed में shelter लेता है इसका habitat होता है वो sea horse की तरह ही coral reefs और sea grass beds में पाया जाता है habitat loss or threat habitat loss की अपनने बात करी कि जो जैसे hippocampus indigen है वो भी extinction को face कर रही fish की species है क्योंकि habitat loss और habitat loss जो coral reef है उनकी bleaching main कारण है जो acidity of sea water के increase होने के कारण होती है या temperature जो sea water है उसका बढ़ने के कारण इस ट्रोम एक तो इसमें swimming बहुत slow होती है swimming ability कम होने के कारण इसके जो predators है वो इसको पकड़ लेते हैं शिकार कर लेते हैं दूसरा जो human recreation है human manov के द्वारा भी इसको पकड़ आसानी से पकड़ लिया जाता है और तीसरी चीज़ इसमें जो sea grasses जैसा कि अपने बात की कि sea grasses या फिर इसकी जो coral reefs हैं उसमें disturbance create होने के कारण भी इसका जो habitat loss हो जाता है और एक इसका जो distribution है वो खुद narrow distribution पाया जाता है नए habitat में ये आसानी से अड़ाप्ट नहीं हो पाती है अड़ाप्ट होने में enable होती है, समर्थ होती है इसलिए भी इसको जो survival को खत्रा हो जाता है और इसकी population को जो affect करता है वो एक factor और है वो है Chinese medicines remedies Chinese medicines में भी इसका use किया जाता है इसलिए इसको medicinal या फिर medicine यूज medicines में यूज होने के कारणा भी इसकी जो population है उसको खत्रा है एक्वेरियम ट्रेड में भी पाइफिश रिसेंट जो येर से उनमें एक्वेरियम ट्रेड के लिए भी इसको उप्योग बढ़ा है इसलिए भी इसको इस फेश को खत्रा पैदा होता है और अगर अब इसके reproduction के अपन बात करें तो reproductive behavior जो है वो seahorse के जैसे ही इसमें पाया जाता है जो male होता है वो parenting duty पूरी करता है parenting duty निभाता है क्योंकि इसमें male में post gigantic जो care है of spring को वो male की द्वारा provide करवाई जाती है male में brood pouch पाया जाता है और उसके brood pouch में ही जो post gigantic जो development है वो होता है adult बनने तक और फिर miniature जो version है adult बन जाता है वो फिर जो opening है brood opening उससे बाहर निकल जाता है brood pouch जो है वो dorsal fin के opposite side में पाया जाता है female जो होती है वो opening small opening जो पाया जाती है brood में उसके द्वारा eggs से वो deposit कर देती है और वहां फिर sperm के मिलने से fertilization complete होता है और जो male होते हैं वो जो extreme covering है जो होते हैं वो इसको cover कर लेते हैं अपने brood pouch को जो opening है उसको बंद करके रखते हैं फिर अंदर जो embryo है उसका development होता है coat ship जो इसमें होती है male और female pipe fish में वो थोड़ी लंबी होती है और complicated होती है और इसका जो display है इस दोरान इसको मानों के द्वारा पकड़ना बड़ा आसान हो जाता है ये भी एक कारण होता है कि जो breeding season है इसमें इसको इसकी population जो है वो कम हो जाती है तो copulation के दोरान इनको पकड़ना बड़ा आसान होता है copulation में जो है वो दोनों ही male और females के द्वारा dance perform किया जाता है wriggling shaking motions उसमें पाये जाते हैं और इस इस तरह की activity पाई जाने के कारण और लंबा coat ship display पाये जाने के कारण ये जो इसकी population है उसको predator से और human being से खत्राउपन होता है इसलिए ये predation जो इसमें है इसका जो शिकार होने का जो risk है वो copulation के time high risk का पाया जाता है और females जो होती है वो इसमें एक साथ ही ज्यादा मात्रा में egg होते हैं वो ज्यादा मात्रा में egg deposit करती हैं और जो randomly नोर्मली जो इनका mate है वो larger female होती है larger females, male की बजाए बड़ी female को males होते हैं वो prefer करते हैं copulation के लिए और जो इनमें copulation के दोरान जो courtship dance है वो खत्म होने पर female egg ovipositor के दोरा brood pouch में transfer करती हैं और फिर जो patch of skin है male का vental body surface का उससे उसको बंद कर दिया जाता है और थोड़ी time बाद उसमें fertilization complete हो जाता है जिसमें की male होता है वो S-shaped posture लेके अपने आपको stable कर लेता है जिससे की जो eggs होते हैं वो उन में और sperm आपस में मिलना हो और वो fertilization complete हो जाए और directly sperm brood pouch में ही eggs के उपर deposit किया जाते हैं और फिर उसको हिलाया जाता है brood pouch को तो fertilization इसमें complete हो जाता है और कुछ week तक जब embryo develop होता है पहले जाइगोट बनता है embryo बनता है और फिर जब miniature adult का निर्मान हो जाता है तो males के द्वारा जो small opening pouch की पाई जाती है उससे उसको बहार निकाल दिया जाता है और उसके बाद next brood के लिए वो तयार हो जाता है उसके बाद उसमें seahorse की तरह कोई भी parental care नहीं पाई जाती इस तरह से आज का अपना topic यहीं खत्म होता है पढ़ाई करते रहिए Thank you